आज हम बात करने वाले हैं bullish spinning top और bearish spinning top के बारे में। ये दो कैंडल्स है, ये कहाँ पे बनती है, चार्ट के बॉटम में बनती है या फिर टॉप पर बनती है, इनकी क्या विशेषताएं होती है, आज हम इन्हीं के बारे में बात करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे bullish spinning top के बारे में। ये जब भी मार्केट के अंदर बनती है और ये हमेशा ही बॉटम में बनती है, जैसे इस प्रकार से हम मान सकते हैं कि ये चार्ट है तो ये यहाँ पर ही बनेगी, तो हम इसे bullish spinning top बोल, बोलते हैं। और इसकी ये जो बॉडी होती है ये बीच में होती है और इसके ऊपर हाई और लो की काफ़ी बड़ी बड़ी विक या फिर शेडो भी होती है। तो इस प्रकार से जब कोई कैंडल फॉर्म होती है तो हम उसे bullish spinning top बोलते हैं। तो हम इसके कुछ विशेषताओं के बारे में अपन बात कर लेते हैं। तो इस कैंडल की जो शेडो होती है वो लो और हाई साइड में एक समान होती है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये ऊपर भी एक एक समान है और नीचे भी एक समान ही, मतलब एकदम बराबर होती है और बीच में इसकी बॉडी होती है। इसके बाद हम बात करते हैं कि अगर यह कैंडल चार्ट के बॉटम में बनती है तो चार्ट को ऊपर की ओर ले जा सकती है। मान लो कि इस प्रकार से चार्ट है, ठीक है, अगर ये चार्ट के बॉटम में बनती है यहाँ पे तो ये चार्ट को ऊपर की ओर लेके जा सकती है, तो ये ऐसे काम करती है। इसके बाद हम बात कर लें कि यह रंग मायने नहीं रखता है, यह लाल और हरे किसी भी रंग में बन सकती है। ये मतलब अगर बॉटम में अगर ये कैंडल बन रही है तो इसका रंग कोई मायने नहीं मायने नहीं रखता है, ये किसी भी रंग में बन सकती है। ये लाल भी बन सकती है और हरी रंग की भी बन सकती है। तो ये हम देखते हैं। इसके बाद हम इसके एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं। हमने एग्जाम्पल लिया है टाटा पावर का, और आप फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर यहाँ पर आप देखेंगे कि ये यहाँ पर बॉटम है और ये एक बॉटम है, और इसके बाद में यहाँ पर ये जब कैंडल बन रही है, यहाँ पर आप देखेंगे कि जैसे ही यहाँ पर ये कैंडल बनती है तो किस प्रकार से ये चार्ट है वो ऊपर की ओर जाता है। मतलब ये अगर बॉटम में बनती है तो ये चार्ट को ऊपर की ओर लेके जाती है, ये इस प्रकार से काम करती है। तो यहाँ पर आप देखते हैं कि ये चार्ट यहाँ से बनता हुआ नीचे आता है, उसके बाद ऊपर जाता है, फिर ये नीचे आता है, तो यहाँ पर ये सपोर्ट लेता है और यहाँ पर जैसे ही सपोर्ट लेता है उसके बाद चार्ट धीरे धीरे ये ऊपर की ओर जाता है। तो यहाँ पर ये जो है bullish spinning top, यहाँ पर इसने काम किया है। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं bearish spinning top के बारे में। ये जो कैंडल है, ये कैंडल जब भी चार्ट ऐसे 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 बनता है, ठीक है, तो ये यहाँ पर टॉप पर बनती है। अगर ये टॉप पर बनती है तो यह इसे हम bearish spinning top कह सकते हैं और इसे हम बेरिश से बता सकते हैं कि ये बेरिश है, ठीक है। तो ये इसकी भी ये जो विशेषताएं होती है, यहाँ यहाँ पर इसकी बीच में बॉडी होती है और ये यहाँ पर इसकी विक या शेडो होती है, ठीक है, इसे हम लेग भी कह सकते हैं। तो ये इस इस प्रकार से बनती है और ये हमेशा चार्ट के टॉप पर बनती है। तो यहाँ पर हम इसकी विशेषता देख लेते हैं। इस कैंडल की शेडो लो और हाई एक समान होती है, मतलब इसकी जो पहले हमने बात की थी वैसे ही है, मतलब इसकी जो शेडो होती है जिसे हम विक बोल देते हैं, ये ये इसके लो और हाई साइड में एक समान होती है। इसके बाद हम बात करें, अगर ये कैंडल चार्ट के टॉप पर बनती है तो चार्ट को नीचे की ओर लेके जा सकती है। हमने यहाँ पे बात की, जैसे ये यहाँ पर चार्ट के टॉप पर बनती है तो ये चार्ट को नीचे की ओर लेके जाती है। रंग मायने नहीं रखता है, ये लाल और हरे किसी भी रंग में बन सकती है। मतलब इसका ये जो रंग है ना, ये लाल ही बनेंगे या फिर हरे बनेंगे। जब ये यहाँ पर टॉप पर बनती है तो यहाँ पर इसका रंग है वो मैटर नहीं करता, ये किसी भी रंग में बन सकती है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में। एग्जाम्पल हमने लिया है बजाज ऑटो का, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखते हैं कि जैसे ही चार्ट नीचे आता है उसके बाद ये चार्ट ऊपर जाता है और फिर ये नीचे फिर ऊपर ऐसे ऐसे ये होता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जैसे ही ये यहाँ पर इसका रजिस्टेंट एरिया है तो यहाँ पर ये कैंडल जैसे ही बनती है, हम यहाँ पर देख रहे हैं जैसे ये कैंडल बनती है जिसे हम कह सकते हैं bearish spinning top कहते हैं। तो जैसे ये कैंडल यहाँ पर बनती है तो किस प्रकार से ये चार्ट पहले नीचे आया था फिर ऊपर गया, यहाँ पर जैसे ये रजिस्टेंट पे इसने ये जो कैंडल बनती है इसके बाद में ये किस प्रकार से चार्ट नीचे आता है। तो यहाँ पर इस कैंडल ने यहाँ पर काम किया है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।